नमस्कार मा गायतरी कुहर राष्ट्रेता को पहरे दारी जनादिकार को पक्ष्या मा खवर दारी न्यूज नेपाल टेलिवीजन को प्रस्तुती गंड़की एक्स्प्रेस मा यहालाई स्वागा छा पोखरा प्रसारण के इंद्र को प्रस्तुती गंड़की एक्स्प्रेस सुरु गराऊ आजको समाचार का हेड्लाइन्स बाटो एस बर्शको माध्यमिक शिक्ष्या परिक्ष्या एस ईए देस भर एक्के साथ शुरु परिक्ष्या माध्सार लाग चोरस्ती हजार दूइसे सत्ताइस परिक्ष्यार्थी सहभागी विश्तोमय पहिल पटक आरोहडगरियेको अनपुन प्रथम हिम्सिफर सफाई अभियान शुरु नेपाली सेनाले सफाई अभियान संचालन गर दै मैगदीका एक किसान ले तरकारी खेतिवाटे वार्षिक 12 लाग को आमदानी देश्त कई माटोमा गरेको परिश्रम ले आत्म संतुष्टी गोर्खा जिल्ला को पालुंटार यर्पोट मां 43 बर्षदी की उडान अवरुद्ध यर्पोर्शन चालन मा ल्यावना स्तानिय को माग रो सहारा फुटबल क्लॉब ले दुई दस्तो कोवदी मां तेश्ट्रो व्याज का खेलाडी ले एकेडेमी बात अविदाईगर ने चौथो व्याज का लागी आवेदन आहवान अब गंडकी एक्स्प्रेस विस्तार मा शुरुगरोव S.E.E. परिक्षिया सुरुभाय को प्रसंग बात एस बर्षको माध्यमिक शिक्ष्या परिक्ष्या S.E.E. सुक्रवार आठ वजे देखी देशाई भर एकेड़ शुरुभाय को छा राष्ट्रे परिक्ष्या बोड का दक्षिय महास्रम सर्मा का अनुस्तार सततरोय वटा जिल्ला का 2036 परिक्ष्या केंद्र तथा जापान को योटा परिक्ष्या केंद्र बाट एककाई साथ सान्तिपूड रुपमा परिक्ष्या सुरुभाय को छा पहिलो दिन अनिवार्य अंग्रेजी विश्या को परिक्ष्या भाय को हो बेद विद्यास्ट्रम तर्फ अनिवारे संस्क्रित भासा साहित्तेर अनिवारे अंग्रेजी को परिक्षिया भाय कोछा एस बर्ष परिक्षियामा कूल 4,84,227 परिक्षियार्थी सहबागी रहेको SEE का परिक्षिया नियंत्रक विश्णु नाराण स्रेष्टले जानकारी दिन भाय कोछा वहाले भन्दभयो एस बर्ष को SEE मा सहबागी हुना का लागी 2088 साल मा कक्षिया नौ मा रोजिस्ट्रेशन भरने विद्ध्यार्थी 5,64,591 रहेका थिए कक्षिया दसमा आई पुगदा परिक्षिया मा सहबागी हुना आवेदन दिने विद्ध्यार्थी 4,84,227 जाना रहे कक्षिया नौ बाट दसमा आउदा 32,364 विद्ध्यार्थी घटेका शन नेपाल बाट रोजगारी का लागी जापान पुगे का नेपाली नागरिक का 14,64 चोरीले जापान बाट ऐ परिक्षिया दिदेशन जापान सरकार को अनुमतिमा नेपाली पाठेक्रम मा पड़ाय हुने टोकियो को योटा सैशिक सस्तावाट उनिहरू S.E.E. परिक्षिया मा सहबागी भायको परिक्षिया नियेंत्रक श्रेष्टले जानकारी दिन भाय परिक्षिया मा सबई भंदा धेरेई बागमती प्रदेश का एक लाग चोहजार नौसे उनन साथी र सबई भंदा कम कडाली प्रदेश का 41,339 परिक्षियार्थी सहबागी भायका शन प्राविदिक धारतर्फ करीब 15,000 विद्ध्यार्थी परिक्षिया मा सहबागी शन परिक्षिया मा सस्क्रीत विश्य पड़ाई हुने 65 विद्ध्यालायका 2009-72 विद्ध्यार्थी र पचास द्रिश्टी विहिन विद्ध्यार्थी परिक्षिया मा सहबागी भायका शन विद्यार्थी ले आवेदन दिये का थिये। प्रदेश सिक्ष्या निर्देशनालाई गंड़की प्रदेश का प्रमुक अम्बीका आचारियले जानकारी दिन भाय कोछा। वहां कानुसार परिक्ष्यामा प्राविदिक तर्फ एक हजार तीन से चैत्तर विद्यार्थी ले परिक्ष्या दिदैशन भने ग्रेड व्रिद्दी को परिक्ष्या दुई से बहत्तर जानाले दिदैशन। कासकी जिल्लामा एस बर्षको SEE मा 10,442 जाना विद्यार्थी सहबागी भाय को जिल्ला सिक्ष्या समन्वे इकाई प्रमुक नारेड शुवे दिले जानकारी दिन भाय कोछा। वहांका अनुशार जिल्लामा साधरन तर्फ 10,143 रो प्राविदिक तर्फ 2,99 विद्यार्थी परिक्ष्यामा सहबागी भाय का सन्भाने ग्रेड व्रिद्दी परिक्ष्या दिने 26 सिछन। SEE को पहिलो दिन शुक्रवार अंग्रेजी विशय को परिक्ष्या सांती पुडरूप मां संचालन भाय को वहाले जानकारी दिन भाय कोछा। देश भर्षुर भाय को माध्यमिक सिक्ष्या परिक्ष्या SEE मां मैग्दी को सदर्मुकाम बेनिस्तित उज्याल वैकल्पिक विद्यालाय बार्ट 17 वर्षिया रादादेवी पुन सहित 9 महिला सहबागी हुन भाय कोछा। परिक्ष्यामा 17 वर्षिया रादादेवी पुन, 15 वर्षिया डिलकुमारी पुर्जा, इंद्रामती फगामी, 37 वर्षिया, संगीता छिनाल, 35 वर्षिया, तुलकुमारी मल्लकेसी, 14 वर्षिया, धनकुमारी विका, 49 वर्षिया, राम देवी पुन, 40 वर्षिया, विष्ण बेनी सामुदाईक विद्यालाई अंतर्गत विक्रम संबद्धु हजार तिरत तर्माय स्तापना भाय को उज्यालो वईकल्पिक विद्यालाई मंगला घाटे स्तीत सामाजिक विकास कारलाई रहे को भवन को भुई तलावाट पठन-पाठन संचालन गरी देया आये को छा। महिला हर रुको पडने धोको पुरा गर्नक लागी संचालन गरी एको एस विद्यालाई लाई प्रदेस सरकार, बेनी नगरपालिका को अनुदान र सोधेश तथा विदेस में रहेका दातावाट प्राप्त चंदावाट विद्यालाई संचालन गरी एको अद्धक्षे एस बर्षको माद्धे मिख्ष्या परिक्ष्या SEE देस फर एकैसाइ सत्षुरुभाय कछा। माद्ध्य मिख्थटों को महत्पोड परिक्ष्या मानीने SEE मा लाख्व विद्यार्थी सहबागी शन। समाजिक प्रतिष्टा को रूपमा समेद हेरीने एस परिक्ष्यामा विद्यार्थी अविभावक्र सिक्ष्या अधिकारी हरुले उच्छ ध्यांदीने गरेको पाइन छा। एसले हमरो बाल बालिका को सिक्ष्या कोस्तो हुदैशा भनने पनी देखाऊंचा। पहिले को SLC रवर्तमान SCE मा के फरक्ष रविद्यार्थी ले स्लाई कोसरी लिएका सन्भने र हामिले सम्बन्दित लाई सोदे का सौं। हेराओ हेर वहार को भनाई आज अको पक्षे प्रति पक्षे माँ। अज थेका जानीवलाचे एकदमे डाई लाथी आज अब नर्मली जो पानी एकदमे नावर्ष तव भायाल सा और थेका गेट नीरी गोए पसे एकदमे डाई लाथी। तरहा सब बेजाने इंवर्मेंटेस एक दामी थी थी थीवराज से अप्रणी के डर हूं छा तरहा जथी डर लाथे तिस्तेश नवदो रहे शा पाहले की तुलनामा पहला का थुलनामा उनारो ओनारो पाहले को तुलनामा अवनारो पर बालमंदिर में भालमालों। नए ठाउ, नए स्कूल, नए क्लास, अब पुन ठामाचा नियामी मनने, शर्रामसी प्रपर नौलिज बाएन के फर्स्ट टाम दिये रहा दानी। नेपाल को अनपुर्णा प्रथमबात अविस्सो मई 8000 मिटर भंदा अगला सिखर को आरोहड आरंब भाय को हो। सन्-1950 मा फ्रांसेली आरोही मौरीस हर्जोगल ले नेपाल मैं पहिलो पटक अणपुर्णा प्रथम आरोहड गर्न भाय को थियो। सन्-1993 मा मात्रई सन्-100 एड्मांड हिलारी र तेंजिंग नोर्गेसर पाले सर्वच्च सिखर सगर माथा आरोहड गर्न भाय को थियो। विश्चो माने आरोहड इतियांस रचे को अणपुर्णा हिमाल मा बहत्तर वर्ष पछी सफाई हुने भाय को था। माथी उठेको भंदै नगर प्रमुग धनराज आचार यले विदाई मा महानगर को जंडा पनी हस्तान तरण करन भाय को था। अणपुन चुचुरो मा सेनाले पोखरा महानगर को जंडा पनी फहर आउने शन। नेपाली सेनाले सगरमाथा सहित चार हिमाल मा सफा हिमाल अवियान 2013 संचालन गरेको मा अणपुन पनी परेको हो। सेनाले सगरमाथा लोचछे बोरुंजे रा अणपुन हिमालवार्ट कुहीने रा नकुहीने 35,000 किलो फोहर शंकलंगर ने लक्षे लिएको शा। अनपुना बात मात्राई 10,000 किलो फोहर संखलन गर्ने योजना रहेको पस्चिम पतना हेड क्वाटर विजैपूर का प्रमोक्सेनानी किसोर अधिकारी ले जानकारी दिन भाय को छा। अनपुना आरोहण गरेका वेक्ती रोग गाइड हरुले पनी फोहर भाय को बताय पसी सफाई गर्न छनोट गरियेको वहाले बतान भाय। अभियान 2020 मां सगरमाथा संगई लोच्चे, पुमरी, मकालू, धवलागिरी र अमादलम हिमाल सेनाले सफाई गरेको थियो। पालूंटार यरपोडबाट दैनिक काथमंडोव पोकरार भरतपुर उडान हुन्थियो। वहाले 2023 साल भाट भाडा बडायको पतान भाय। जब नारंडगर मुगलिन शड़क खंड बनियो औनी जहाज चडने को संग्या घटन थालियो। यात्रू नभ है के कारण तो 1036 साल भाट उडान बंद भाय। तेस यता पालूंटार यरपोड मा स्तान यले जहाज देखना पाये नन। जहाज बिना को यरपोड गौचरन मा परेड़त भाय। पुनह संचालन गरने उद्देश सेले नेपाल नागरिक उद्द्यान प्राधी करण ले दुई वर्ष अगी यरपोड इस्तर उन्नती को काम शुरू गर्यो। रन्वे सफागरी ग्राविल गरे र कंपाक्ट गरन र यरपोड वरापर तारवार लगाऊन कास्टम आंडव कंस्ट्रक्शन प्राली संग तीन करोड सत्र लाख पचास हजार मा ठेका समझावता भाय। 2017 साल असार 31 गते ठेका समझावता भायर काम पनी अगी बढ़े। तर जग्गा स्वामित्तो को विशाय मा स्तानिय संग को विवाद ले काम रोकियो। विवाद भायर काम रोकिये पसी हमरो टोली ले फिल्ड विजिट गर्यो। प्राधिकरण का सुचन आधिकारी ग्यानेंद्र भूल्ले बताउन भाय। गाउलेले रनवे को वीचमा सडक्र यर्पोट को जग्गामा घर बनायको दिखियो। यर्पोट संचालान भाय पालूंग्टार लाई गोर्खा लमजूंग रत्तन हु केंद्र करूप मा वेकास करन सकीने पालूंग्टार नगरपालिका का मियर विवस चिन्तन बताउन होंचा। यर्पोट एथासिगर संचालान मा ल्याउन स्तानियले माग गर्दे आये काशन। प्रदानमंत्री पुष्पकमल दाहाल प्रचंडले पालूंग्टार यर्पोट संचालान लाई आफनो चुनावी एजेंडा समेत बनाऊन भाय को थियो। त्यस्यता पनी वहाले पटक-पटक को भाशड मा यर्पोट संचालान मा ल्याउने आस्वासन दिदे आउन भाय कशा। मैगदीका एक किसानले तरकारी खेतिवाटै वार्षिक 12 लाखो आमदानी गरे काशन। 40 बर्ष पहिले विदेश पनी जान्न, जागिर पनी खान्न भन्ने अडान का साथ विक्रम संबत 2034 साल मा 1000 लगानी गरी क्रिसी पेशा सुरुगर्न भाय का मैगदीका 69 बर्षिया चंद्र बहादुर कारकीले अहिले 3 करोड रुपया भंदा बड़ी संपती आर्जन गरी सक संगय का साथी अहिले क्रिसी वाइग्यानिक वरिष्ट क्रिसी विकास अधिकरीत लगायत निजामती सेवा को उच्छ तहमा पुगे पनी कारकीको प्रगती देखेर उनी हरु आस्षर्यमा पर्ने गरे का सन्थार वर्ष को मेर देखी नई क्रिसी पेशा गर्देयाउन भा संगय का वहां अहिले जिल्ला का नमुना क्रिसान र CASी सेवा मा सक्रिय विक्तिका रुपमा चीनी नहुंच। कारकीले अठार अरोपनी जग्गामा मौसमी तथा बे मौसमी तरकारी खेती गर्न भायकोछा वहाँ जिल्लामा मिस्रित खेती प्रडाली गर्ने पहिलोग की सान होने होंचा कारकीको खेदवारीमा बारई मासा आलू, बंदा, कावली, गोलबेडा, साग, ब्रोकावली, धनिया, लसुन, प्याज, खुर्षानी लगायत तरकारी रो केरा, स्तुन्ताला, कागती, अम्बा लगायत फल्फुल देखीन चन गोठमा भईसी बाखरा घरवर पर राखेका मौरी का घारमा मौरी र माच्छा पालन भाट पनी वहाले मनग्य आमदानी गर्दे आउन भायको छा मैले अठार वर्षको मेरदेखी तरकारी खेती सुरु गरेको हूँ, कारकी भन्न होंच, तेती वेला मलाई जागिर खान वा विदेश जानका लागी धेरे आगरह गरियेको छियो तरमयले जागिर पनी नखाने र विदेश पनी नजाने अड़ी लियेर क्रिसी पेशा सुरु गरे 1000 रुपईया लगानी वाट शुरु गरेको व्यवसाइक तरकारी खेती वाट बार्षिक 12 लाख भन्दा बड़ी कमाई हुने गरेको छा माटो संग खेलदा र पसिना चुहाउदा निकै आनंद को अनुभूती हुन्छ यहां माटो मा गरेको परिस्ट्रमले यहां सम्म लियाई पुरे आयको हो इने इपसिना विदेशी भूमिमा खर्ष गरेको भाई न एत्तिको कमाऊन सक्थे न आत्मस्तंतुष्टिने मिलने वहां को भनाई छा भागलूंको ठुलो फाट छेवको ओदान डाडा को स्वरु पच्छिलो दोई बर्ष यता फेरियेको छा धार्मिक परेटक वित्राओने लक्षे का साथ केही समय अगी सम्म गुम्नाम रहेको ओदान डाडा स्थानिय को शक्रियतामा पुर्भादार रप्रचार प्रशार पसी चर्चामा आयको हो आकासबाटक हसे को प्राकर्तिक ओदान सम्रक्षन गरेर राखिये को स्थान लाई अहिले परिय चकीए गंतब्य बनावने उद्देशे का साथ पचिलो दुई वर्षाग्यता थुप्रई परिय चकीए पुर्भादार थपिये पसी ओदान डाडा को चर्चा चुली न थाले एतियास्तिक महत्तो बोके को ओदान डाडा को सम्रक्षन ट विकास का लागी गठन भायको ओदान डाडा सम्रक्षन समिती को अगुवाई इस्थानियो को सहयोग र Пालिका र गोन्डर की प्रदेश को सहयोग मा एस सित्रामा पुर्भादार निर्मार पसी परिय चक आउन थाले का शन अईतिया आसिक महत्तो बोकेर पनी ओदे ओजेल मा परेको वागलूंको काठे खोला गाउपाली का साथ रेस इस्तित ओदान डाडा स्तानियेको शक्रियतामा सम्रक्षण को काम भायको छा ओदान रहेको मंदिर रो सतल मात्रई रहेको स्तानमा अहिले पद मार्ग प्रबेश द्वार आकर्षक पानी को फोहर शहित को पोखरी व्यवस्तित शतल रजग्गा व्यवस्तापन को काम भायको छा बाइसे चोबीसे राजी अंतर्गत भुरे राजा का पाला मा आकास बात चट्यां खश्नेक्रम मा खशेको प्राकर्तिक ओदान सम्रक्षण गरी राखिये को स्तान लाई पसी ओदान डाडा नामा करण गरिये को थियो अहिले ओदान डाडा परेटकिये गंतव्य बंदै गएको स्तान या रामचंद्र गउतम ले बताऊन भायको छा तनहुको भानु नगरपाली का दुई भकुन ठोक्मा ट्याक्टर दुरगटना हुदा एक को मृत्तो भायको छा भने दुई जाना घायते भायका शन मल्याउदे गरेको ट्याक्टर को टेलर छिल्दा सोही टेलर ले च्या फियर एक को मृत्तो भायको जिल्ला प्रहरी कारलाय तनहुले जनायको छा मृत्यक बिवरन खुलना बांकि रहेको जिल्ला प्रहरी कारले तनहुका प्रहरी निरिक्ष्यक भानु सरमाले जानकारी दिन भाय दुर्गत नामा घ्हाई ते दूई जनाको डुम्ब्रे स्थीत लक्ष्मी अस्पतालमा उपचार भई रहेको प्रहरी ले जनाय को स्था अकेडेमी मां भयका प्रसिक छार्थी लाई बिदाय गर्दै चौथो ब्याच राखने योज जना बनाये कोछा। अकेडेमी मां राखने चौथो ब्याच राखने चौथो ब्याच राखने जना बनाये कोछा। अकेडेमी मां राखेर सिक्ष्या दिक्ष्या संगई फूडबल प्रसिक्षण गराउने चा। अध्यक्ष्य गुरूंका अनुसार तीस जना भंदा बड़ी भायक अवस्ता मां चनोट गरेर राखी ने चा। चनोट मां दस बर्स लागे को हुनुपर ने प्राभदान चा। प्रसिक्षार्थी वालक पांच कक्ष्या मां अध्यन रत हुनुपर ने प्राभदान समेत राखे कोछा। साररिक अपांग अता नभायक अहुनुपर ने समेत चनोट समितीले उल्लेख गरेकोछा। हामी गंड़की एक्सप्रेस को अन्तेमा आईपूगे काशा। जादा जादे हेडलाइन्स न्यूज पुनह एक पटर। एस वर्षको माद्यमिक सिक्ष्या परिक्ष्या SEE बेस भर एके साथ शुरू परिक्ष्या माद 4,84,272 परिक्ष्या र्थिस्त हबागी। विस्तो माँ पहिलो पटक आरोहर गरियेको अनपुना प्रथम हिम्सिकर सफाई अभियान शुरू निपाली से नाले सफाई अभियान संचालन गर दे। मैगदीका एक किसान ले तरकारी खेतिवाटे वार्षिक 12 लाग को आमदानी देशके माटो मागरे को परिश्रम ले आत्म संतुष्टी। गोर्खा जिल्ला को पालूंटार यर्पोर्ट माट 43 बर्षदी की उडान अवरुद्ध यर्पोर्ट संचालन मा ल्यावन अस्तानिय को माट। रोस सहारा फुटबल क्लोब ले दुई दस्तक क्वबदी माट केश्रो ब्याच का खिलाडी लाए एकेडेमी बात अविदाई गरने चौंतो ब्याच का लागी आवेदन आहवान। दस्तक ब्रिंद न्यूज नेपाल टेलिवीजन मा गंड़की प्रदेश को प्रस्तुती गंड़की एक्स्प्रेस आजलाई यतिने। हामरा प्रसारण हरू यूटूब, ट्विटर, फेस्बूक र इंस्टाग्राम मा समेथ हेर ना सक्न हुनेशा। राश्ट्रेता को पहरेदारी जनादिकार को पक्षया मा खबरदारी हेर्दे रहन हुला न्यूज नेपाल टेलिवीजन नमस्कार। पाइब ट्रेश्ट्रेश्ट्रेश्य। प्रसारण हरू नग्जरियस होस्पितालिटी। हमालाईन वाइटाउस इंस्टी नास्ट्रेशन वर्थ इजिए अटूट। दीस होम 5108 प्रकास पुंजा अल्टिमेट लाइट सेंटर पोगरा सवाकरी हाचो। फोन नमर 061 522 074।